हेलो दोस्तों, आपका अपना English Fluency Coach हाजिर है एक नए वीडियो के साथ। दोस्तों, अक्सर मैंने देखा है कि make वर्ब के साथ लोग कंफ्यूज होते हैं कि With लगाएं, out of लगाएं, Of लगाएं या फिर From लगाएं। तो दोस्तों, मैं आज आपकी इसी कंफ्यूजन को दूर करने जा रहा हूं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो देखते रहिए English Fluency Coach. दोस्तों, make के साथ From लगाया जाता है जब हम ये बताते हैं कोई चीज़ किस दूसरी चीज़ से बनी है, बट हम एग्जैक्ट नाम नहीं बता रहे होते। For example, plastic is made from chemicals. Plastic chemical से बनता है। इसमें हम केमिकल का नाम नहीं बता रहे हैं, मतलब कि एग्जैक्ट चीज़ का नाम नहीं बता रहे हैं, इसलिए मेड के बाद From आया है और मेड होती है make की second form and third form भी। नेक्स्ट सेंटेंस है दोस्तों, the earliest canoes were made from tree trunks. दोस्तों, कैनोज का मतलब होता है बोट, मतलब कि नाव, और ट्रंक्स का मतलब होता है तना, पेड़ का तना। तो the earliest canoes were made from tree trunks. शुरू शुरू की नाव पेड़ों के तने से बनाई जाती थी। तो दोस्तों, हमने ये नहीं बताया इसमें कि किस पेड़ के तने से, इसलिए इसमें मेड From आया है। नेक्स्ट, make of. Of दोस्तों तब आता है जब हम एग्जैक्ट चीज़ का नाम बता रहे होते हैं कि कौन सी चीज़ किस दूसरी चीज़ से बनी है। For example, she wore a beautiful necklace made of gold. उसने सोने का बना हुआ एक सुंदर हार पहना था। तो दोस्तों, इसमें क्लियर है, नेकलेस जो था वो सोने का बना हुआ था, इसलिए मेड के बाद Of आया है। Next, this table is made of mango tree. यह मेज आम के पेड़ की बनी हुई है। तो दोस्तों, इसमें भी क्लियर है, पेड़ जो है वो आम का है, इसलिए मेड के बाद Of आया है। नेक्स्ट है make out of. तो दोस्तों, out of का इस्तेमाल तब करते हैं जब कोई वस्तु का एक पर्टिकुलर काम के लिए प्रयोग की जाती है, लेकिन हम उसका इस-, उस इस्तेमाल किसी और दूसरे काम के लिए करने लगते हैं। For example, in the nineteen nineties it was popular to have candle holders made out of empty bottles. 1990 के दशक में खाली बोतलों से बने हुए कैंडल होल्डर्स का होना प्रसिद्ध था। तो दोस्तों देखिए, बोतल खाली थी, जाहिर सी बात है वो किसी काम में आती थी जब वो बोतल में कुछ भरते थे, तो अब उसका इस्तेमाल हुआ कैंडल होल्डर के लिए, तो इसीलिए मेड out of आया है।
Second, they were living in tents made out of old plastic sheets. वे पुराने प्लास्टिक के शीट से बने हुए टेंट में रह रहे थे। तो दोस्तों वो पुरानी प्लास्टिक शीट थी, लेकिन अब उसी में तंबू लगा के उसका टेंट बना दिया गया है, तो इसीलिए इसमें आया made out of. Next, make with. तो दोस्तों make के साथ With तब आता है जब हम खाने या पीने की चीज़ों के बारे में बता रहे होते हैं कि वो किस सामग्री से बनी है। For example, this dish is made with refined wheat flour, black peppers and some salt. यह व्यंजन मैदा, काली मिर्च और कुछ नमक से बना हुआ है। दोस्तों रिफाइंड व्हीट फ्लोर मतलब मैदा, ब्लैक पेपर्स मतलब काली मिर्च और सॉल्ट मतलब नमक। नेक्स्ट सेंटेंस है what is cola made with. तो दोस्तों कोला भी पीने के काम में आता है, इसलिए इसके साथ भी make के साथ With आया है। तो कोला किस चीज़ से बनाया जाता है, यह है सेंटेंस का मीनिंग। तो दोस्तों I hope आपको क्लियर हो गया होगा कि make के साथ कब With लगाना है, कब out of लगाना है, कब केवल Of लगाना है या कब From लगाना है। अगर वीडियो अच्छा लगा तो please like it, share it and subscribe to my channel. Thank you very much दोस्तों।